आर्ति ठाकुर से यान नई नूज चैनल लुधियाना से आये गुर्दीव सिंग नीटू जी से जानते हैं कि प्रूण हत्या दिन बदिन कम होने की जगा क्यों बढ़ती जा रही है साड़े देश दे अंदर जड़ी प्रूण हत्या बार बार हो रही है उसथा यकारना के साड़े समाइ देवेच एक होड लगी या के साड़े कार जड़ा बच्चा पैदा हुए और लड़का ही होना चाहीदा भी लड़की पैरा न होँए लड़की जड़ी जड़ी कन्या पैरा होन दिया असी आनो लक्षमी दा रूप देवेचा सी दिख़ देया पर अजर लक्षमी दा रूप ना देखके सानो इस गालना बड़ा अफसोस हो रहा है देशवासी आनो के साथी दिन बर दिन जड़ी परून हतेया वाद रही है वो दे कई कारण है इक ता जड़े प्राइवेट होस्पिटल ने है वो होस्पिटल अन्यंदर स्कैन वगरा होंदेने वो इकदामी दास देने के तो अड़े लड़की है वो जड़े सिटी स्कैन वगरा है के ने बंद होने चाहिए देने ते साथे देश देवेच जड़ी लड़की और लड़काव है वो एक समान होने चाहिए देया अज कई जड़े परवार ने वो इस गलतों में दुखी ने कि जिस तरह बलातकार हो रहे ने बी ओ लड़किया देनाल लड़किया काट होन ते एजड़ीया समस्या जड़ी या वो कटे पर इस गलतों में जगरत तोना चाहिए दाए के देनाल चाहिए ओ बलातकार होने ने पर देनाल परवार खतीया जड़ी करनी है सब तो बड़ा जड़म है ज़ो इस जरूम दे लई असी सजा जड़ी आओ बहुत वड़ी रखांगे तर जड़े सकैन हुंदे ने उन्हारोते पबंदी लगावांगे तो पिर साढ़े देश जड़ी परण हत्या वबंद हो सकतीया और जर समाई सेवक लोग ने उन्हाना अगए आनाँ पएगा उन्हाना आके उकषभ उक अलाके आँ जड़े परण हत्या दे बारे जाकरत करना पएगा जड़े गरीब आदमी ने उन्हा देता चार-चार लड़किया हो दियाने देखलते जड़े अमीर आदमी ने उन्हा दे एक भी लड़की पैदा नहीं होने दे वो ये सोच देने के भी साड़े कार देवेचे लक्ष्मी हो गई ना एस लक्ष्मी नो जिना दूर करनेंगे उना ही जड़ा साड़े देश दे उपर जड़ी करो पीया दिन बर दिन वदेगी साड़ा देश एक महान पारत देश है जिस देवेच औरत मा दुर्गाद रूप देवेच जड़िया प्राइवेट होस्पिटल आने वेच स्कैनिंग सेंटर खुल गए ने और उना देवते कोई बेहन नहीं है साड़े देश दे अंदर और चोरी शुपे जड़ेया और चलान देया इना जड़ा फैदाव है और प्राइवेट होस्पिटल उठाके उना लोगानों फैरा देन देया कि जड़े लोग लड़की तो खुश नहीं है पर जड़ी साड़ी लड़की है और साड़ी मा लक्ष सुन्दा कि जिसना कारदे विच कोई है नी लड़की ता प्यार जड़ा हमेशां परवार जबाद होंदा और लड़की ही जड़ी मावाव देज़ी सेवावा है और सब तो जड़ा कर दिया और लड़के जड़े जड़े हैं चाहे जिने मर्जी पैदा हो जान उना रे जड़े जड़े समाज एक संस्थावाने और जड़े नेता लोग ने शोशल वरकर ने या जड़ियां सफाइडियां खुली आंगाने उना दिरही हर गली देविच हर महले देविच एपरून हत्या देवारे जड़े जड़े पूरा परचार नहीं उन्दा और जड़े सभाएर मेलेड़े जन्सीर फनसीरी झाज़े जड़े जड़े होना चाहिँ दी या क्योंके यEMA बहुत वर्ड़ा बंजन दिया, आड़ोकेड बंजन दिया, जाज़ बंजन दिया, वकील बंजन दिया, ओधे नाल माप बबन भी किनी खुशि ताही साधी गड़ी प्रोनतिया रुके और लड़कियां दी जड़ी अनुपात है जड़ी काट रही है वो ताही बराबर हो सकती है एक कारण ये भी माना जा रहा है कि सबसे जादा योन शोशन बढ़ रहे हैं और माँ ये चाहते के मेरी लड़की के साथ ऐसा नौँ हो इस वज़े से वो गर में पहले ही निस्ट कर देती है ऐसा क्यों होता है ये शोशन न पिछे जड़ी देवेच बलादकार वगरा होया और बड़ी कनोनी हरकत होई ये उदे करके कई जड़े माँ बापने और लड़की नो जमन तो ड़र रहे ने कि अगर साथ लड़की पैरा होएगी भी हो सकता साथ लड़की ना कोई ऐसा बुरा ना होए इता एक परमातमा दी गाला प्रबू दी गाला भी किस बंदे ने किस तरीके देना लो दी मोतानी है ते एगर सोचन दी गाले जड़ी है आपनों नहीं सोचना चाहिएदा उस परभवास पादे वाइगरू दी रजा दे वीचर रहा कि आपनों ने ने एक गलत कीता दिली दे वीचे आज तुस्या देहलो कि उन्हानों सजा जड़िया उन्हानों फंसी दी ही बिलेगी मोद दी सजा ही बिलेगी क्योंकि जड़ा कनूना दिन बर दिन वदा शकंजा जड़ा कस्या जा रहे हैं कनून सक्त हुंदा जा रहे हैं तो इस गलतों सबक लेना चाहिएदा कि प्रून हत हको देनाल साड़ा, जड़ा जीवन है, वो सुखी देह सकता, ज़ा जड़ी लड़की है, वो उसने अगे वशनन भूदाना होंदा, वो वश ताही यह वदाइसकता है, जह साड़े घाव ची लड़की होगी, जो सादे का लड़की ने होईगी तो बवंश कि दाब देगा ये सवाच नो बदाँ दे लएगा इस अपर आले दे नाल साँ जागरती होनी चाही दिया और एह होना चाही देगा के समाज नो उचा चेकर दे लएगा समाज दे जो आज दे आ जड़ी तो इन पहना ने जो हु याने ओरतानों समझाना पेगा, उना दे पेड़न्स नो समझाना पेगा, जाके एगल करनी पेगी, कि तुसी लड़कियां दा जड़ा अनु बात है, और ना कटाओ, इसनु वदाओ, जिन ना वदाओंगे उनना ही फैदा है, जिड़ी गरबती मेला होयां दिया, उस डक्टर नो ही उदे उते नजा दखनी चाही दिया, उदी जड़ी लिष्टा सरकार दे कोल, जा शोशल वरकरां कोल जानी चाही दिया, पी एगड़ा गरब पात दे निकोई करान वासते तियार होया होया, और जड़ी प्राइवेट नरसिंग हों खुले ने, जड़ी आन ट्रेड धाया ने, जड़ी आन ट्रेड नरसिंग हों खुले होया ने, जिना दे वेचे कोई या होजी गाल नी, ओधे एगड़ा काम होंदा, इस काम नो रोकां दे लई, सरकार नो सक्त ख़दम चेकन दे जी तूर दा, क्योंकि मां गरवती हों दिया, उस गरवती मां जड़ी लिष्ट है, अलाके दे शोशल वरकर, कॉंसलर, सबस साथियां नो पता ना चीदा, ड़क्टर तुरू के ए लड़की गरवती या, पिकिते एनो मज़िबूरत ने कीता जा रहा गरवपात करान दे लई, ता ही ये प्रून ह नीटू जी से गंफरून हत्याब बढ़ने के विचार, और मैं बेटियों को इस बारे में कोई संदेश देना चाहते हूं, मैं माता, पिता और बेटियों कोई संदेश देना चाहना हूं, कि साड़े देश देवेच सान लड़कियां दे जरूरत है, और उस नो लड़किया ने बात बदान देलेई, हर उपराला, हर स्योग जड़ा सान लो एक दूसरे तो मिलना चाहिए दा और देना चाहिए तां जो साड़े जड़े प्रून हत्याब बांध होए, एक बहुत वड़ा साड़े समाई देली कोड़ा, इस कोड़नो दूर करन देलेई, और आले के अ परविंदर पाली के साथ, बांध जी से बात करते हैं कि बुरून हत्या दिन प्रती दिन कैसे बढ़ती जा रहे है, आईए हम रमेश बांध जी से पूछते हैं कि बुरून हत्या बढ़ने के क्या कारण है, मेरा नाम रमेश बांध है, हम संस्था जो चलाते हैं उसका नाम उन्हें ही सोचना चाहिए कि अगर भूरून हत्या हुई होती तो वो भी समाज में ना होती अगर आज हम सभी मिलकर आवाज उठाएं तब ही ये लड़कियों की जो रेशियो बराबर में आ सकती है लड़कों के बराबर क्योंकि आज के युग में लड़कियां कम हो रही है और लड़के बढ़ रहे है उसके कारण बहुत सी समस्यां आ रही है बलादकार के शिकार हो रही है लड़कियां वो भी इसका एक में कारण है लड़कियों को किसी बात से कम नहीं समझना चाहिए एसके कहां तक चलेंगे जो पहले वो ही मा बनती है वो ही मासी बनती है वो ही मामी बनती है एक लड़की ही है जो पूरे परिवार को पूरे समाज को चलाती है तो सब को मिल करके इसके उपर सरकार को भी काम करना चाहिए कि कहीं भी कोई loophole ना रहे क्योंकि कुछ डाक्टर जो पैसे के लालच में ऐसे घंणोने काम करते हैं उनके लिए सजा का सख्थ प्रवीजन होना चाहिए ताकि एक ऐसे डक्टर को इतनी सक्त सजा दी जाए और बाद में कोई भी ऐसी घनोनी हरकत करने से डरे ब्रूनात्या का एक कारण गरीबी भी है देखें बिल्कुल ठीक बात है आपकी कुछ लोग ऐसे हैं जो गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं और वो दो ही बच्चे चाहते हैं और दो बच्चों में एक लड़की और एक लड़का लेकिन मैं उनको ये मैसी देना चाहता हूँ कि जो वो लड़कियों को भुरून के अंदर ही उसकी हत्या करते हैं वो गलत है वो सोचते हैं कि अगर हमारी लड़की होगी तो वो कमाएगे नहीं लड़का होगा तो वो कमाएगा लेकिन आज की जो लड़की है वो लड़कों से ज़्यादा कमाती है तो गरीबी कारण तो है लेकिन गरीब लोगों को ये समझना चाहिए कि लड़कियां भी किसी से कम नहीं है एक कारण अनपढ़ता भी माना जा रहा है बुरून हत्या का ऐसा क्यों? देखिया ऐसी बात नहीं है अनपढ़ता तो नहीं पढ़े लिखे लोग जादा बुरून हत्या करवाते हैं अनपढ़ लोग तो चलो देख लो कहीं भी पैसे ना होने की वज़ा से भी हो सकता है मानता हूं लेकिन पड़े लिखे मोर्ड फ्रिफाल जो लोग हैं वह यह स्टेटस सिंबल समेखते हैं कि मेरी एक बेटी है, मेरा एक बेटा है वह अपने आपको कि जो हमने चाहा वह हमने अपने घर में अपनी बेटी और बेटे को समाज में बिचरने के लिए पैदा किया लेकिन वो लोग जो भगवान ने हमें दिया जो प्रभू की हमें देना उसके साथ खिलवाड करते हैं जो कי परमात्मा भी ऐसे लोगों को कभी माफ नहीं करता वो जीवन में हमेशा कस्ट ही भूगते हैं जो ऐसे घटिया काम करते हैं पुरून हत्या रोकने के लिए क्या-क्या प्रयास किये जा सकते हैं? सबसे पहले तो हर इनसान को और समाजिक संस्थाओं को उठना चाहिए सरकार को सकते सकत कनून लाने चाहिए और उसके इलाबा स्कूलों में खास कर कॉलिज में सकूल में इस चीज के अवियान सरकारी तोर पर चलाने चाहिए कि अगर भुरून हत्या करते हैं अगर लड़कियों को गर्म में ही मारा जाता है तो उसका कितना नुकसान हो रहा है हमारे समाज को और आने वाले टाइम में अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारा जो देश का सिस्टम है वो बिगड़ जाएगा जिससे बलातकार जैसी जो घिनोनी हरकते हैं वो बढ़ जाएगी और लड़कियां लड़कों को शादी के लिए भी नहीं मिलेंगी जिससे बहुत बड़े नुकसान आने वाले टाइम में हो सकते हैं अगर इसके उपर सकत कदम ना उठाएगा आप लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे मैं तो सबको यही संदेश देना चाहता हूँ कि एक तरफ तो हम कहते हैं कि कुछ भी हमारे साथ हो जाता है तो यह प्रभू ने किया है तो जो प्रभू ने हमें इस धर्ती को बैलंस करने के लिए लड़की है चाहे लड़का है जो दिया है उसको असेप्ट करना चाहिए परमात्मा की रजा में ही राजी रहना चाहिए और उस पर जो आदमी परमात्मा के खिलाफ चलता है वो हमेशा ही जिन्दगी में दुख भोगता है हमने रंगे अरभ मेश बांगर जी से बात कि और ये आशा करते हैं कि लोग